नमस्कार दोस्तों, मैं Raj Singh, Microsoft certified trainer. Okay friends, continue करते हैं। आई होप इससे प्रीवियस वाला वीडियो आपने देखा हो। तो यहाँ तक आप लोगों ने अच्छे से कर लिया। करने के बाद आप देखिए जैसे रीजन है, रीजन को आप लाके फिल्टर में डाल दीजिए। जैसे आप रीजन को फिल्टर में लाके डाल देंगे और यहाँ पर आप जाइए और यहाँ पर ऑल पे क्लिक करके ओके कर दीजिए। तो अभी आपके सारे डिपार्टमेंट के टोटल और सारी चीजें आपके सामने ओपन हो जाती हैं। अब हम यहाँ पर क्या काम करेंगे, अब हम यहाँ पर फर्स्ट नेम को अगर हम ऐड करना चाहें लास्ट नेम को, तो रिपोर्ट बहुत ज्यादा बल्कि हो जाएगा, बहुत ज्यादा। ये जो हम फर्स्ट नेम और लास्ट नेम करेंगे ना, इसमें हम रिपोर्ट्स को कैसे सब टोटल ग्रैंड टोटल रिपोर्ट के लेआउट्स उस पर हम काम करेंगे। तो फिलहाल मैं वो सारी चीजें ऐड नहीं करता हूँ, थोड़ा सा और मास्टर हो जाओ फिर हम उसको ऐड करेंगे। तो अब हम ब्रांच को ऐड करते हैं। अब जैसे मैंने ब्रांच पे क्लिक किया, अब आप देखिए एक रिपोर्ट ऐसी रेडी हो रही है कि एडमिन डिपार्टमेंट में जो ये 14 लाख रुपीस सैलरी जा रही थी वो किन ब्रांच के अंदर जा रही थी। तो ये आपका ब्रांच वाइज पूरा रिपोर्ट आ गया। अब आप देख सकते हो यहाँ पर, तो एडमिन के अंदर ये पूरा का पूरा जो भी आ रहा है, जैसे आगरा में इतना गया, यहाँ पे बेंगलुरु में इतना गया, यहाँ पर इतना गया, फिर सीसीडी में यहाँ पर इतना गया, पूरी रिपोर्ट आपके सामने रेडी हो जाती है। तो ये आपकी ब्रांच वाइज रिपोर्ट आपके सामने आ गई। अब अगर आप रीजन पे जाकर यहाँ सेलेक्ट ऑल हटा के ईस्ट पे क्लिक करके ओके करेंगे तो आपके सामने इस समय जो रिपोर्ट आ रही है ईस्ट में हर डिपार्टमेंट में एडमिन उसके ब्रांच की भी लिस्ट आ रही है आपके सामने कि ईस्ट रीजन में एडमिन डिपार्टमेंट में इतनी ही ब्रांचेस हैं, ठीक है, और इन ब्रांचेस के अंदर ये, ये सैलरी जा रही है और उसका पूरा रिपोर्ट आपके सामने रेडी हो गया है, ठीक है। तो इस तरीके से मैं सेलेक्ट ऑल रखूंगा यहाँ पे, तो सभी के सभी सारे के सारे इस समय आपके सामने देखिए सबके सम, सामने आ चुके हैं। तो आपने ब्रांच को ऐड किया। अब यहाँ पर क्या किया आपने, रोज के अंदर ब्रांच को रखा है, ब्रांच को आप ड्रैग करके कॉलम्स में डाल दीजिए। जैसे आपने डाल दिया, अब देखिए यहाँ पर आपके सामने एक हॉरिजॉन्टल data रेडी हो गया। लेकिन मैं आपसे बोलूंगा कि data ज्यादा हॉरिजॉन्टल नहीं जाना चाहिए। तो डिपार्टमेंट तो कम है, ब्रांचेस हैं ज्यादा, तो हम ब्रांचेस को रो में रखेंगे ताकि वो नीचे तक जाएगा, तो मतलब कॉलम वाइज ये वर्टिकल फॉर्मेट में जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम डिपार्टमेंट्स को लाकर कॉलम में रखते हैं। आप ऐसे बनाएंगे तो देखिए रिपोर्ट कितनी अच्छी है। तो pivot सारा गेम जो है वो आपकी सेटिंग्स का ही है कि आप इसमें कौन सी चीज कहाँ पर रखते हो। तो जैसे ही आपने यहाँ पर देखिए डिपार्टमेंट को लाया कॉलम के अंदर, आप देखिए ये ज्यादा यहाँ तक नहीं गया, जे तक आके रुक गया। तो यही चाहिए हमको कि ज्यादा वो हॉरिजॉन्टली ना जाए, वर्टिकली रहे। अब आप देख सकते हो कि इस तरीके से आपके सारे डिपार्टमेंट्स और उसके साथ सारे ब्रांचेस, ठीक है, और ये उनकी सैलरी का पूरा का पूरा रिपोर्ट आपके सामने आ चुका है, टोटल तरीके से दे रहा है। अब यहाँ पर आप एक चीज नोटिस करेंगे कि जैसा आपने बहुत अच्छे से बना लिया, लेकिन यहाँ पर आपको मिलेगा ये ब्लैंक्स।
देख रहे हैं ये सारे ब्लैंक्स आ रहे हैं आपके यहाँ पर, ठीक है। अब ये ब्लैंक के अंदर हम चाहते हैं कभी जीरो आ जाए, कभी एक्स आ जाए, तो ये कैसे आ सकता है? तो किसी भी एक ब्लैंक को आप सेलेक्ट कर लीजिए। ब्लैंक करके सेलेक्ट करने के बाद राइट क्लिक कीजिएगा। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए बहुत सारे अलग अलग ऑप्शंस मिल रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आप pivot table ऑप्शन पे जाइए, नीचे से दूसरा वाला ऑप्शन है। अब जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो विंडो ओपन होगी वो होगी pivot table ऑप्शंस वाली, ठीक है। अब इसमें नीचे से वन टू थ्री, ठीक है, नीचे से वन टू थ्री, तीसरा वाला ऑप्शन है फॉर एम्प्टी सेल शो, मतलब जो एम्प्टी होंगे, जो खाली होंगे, वहां पर आपको क्या शो करना है। तो आप मान के चलिए यहाँ पे जीरो करना है, तो आपने जीरो कर दिया और ओके कर दिया, तो इस तरीके से ये जीरो, तो कितना प्रॉपर परफेक्ट वे में आप देख रहे हो यहाँ पे आपको डेटा दिख रहा है। इसी तरीके से राइट क्लिक करके pivot table ऑप्शन पे जाके आप यहाँ पर ये जीरो के बदले मान लीजिए एक्स एक्स, तो आप ऐसे डबल एक्स टाइप करके ओके कर दीजिए, तो देखिए ऐसे एक्स वैल्यू आ जाएगी। तो अगर आपको लगता है कि ये एक्स दिखाना है तो आप वो ले सकते हो, अगर आपको लगता है कि नहीं भाई मुझे जीरो दिखाना है तो आप उस तरीके से ले सकते हो, तो जो आपको सही लगे। तो मैं फिर से यहाँ जाकर इसे जीरो कर देता हूँ, तो मुझे जीरो सही लग रहा है तो मैंने जीरो पे ओके कर दिया। आप देखिए जीरो परफेक्टली जैसा आपको रिपोर्ट चाहिए उस तरीके से आपने यहाँ पर बना दिया। अब यहाँ पर फिर से आप रीजन पे जाइए और यहाँ पर अगर आप ईस्ट करके ओके करेंगे तो ये आपको ईस्ट का रिपोर्ट पूरा दिख जाएगा। और अगर आपने यहाँ पे वेस्ट पे क्लिक कर दिया, ओके कर दिया, तो ये आपको वेस्ट का रिपोर्ट मिल जाएगा। एज इट इज आप सारे वीडियोस कंटिन्यू देखते आ रहे हैं तो आपको पता है कि अब वही क्वेश्चन अगर मैं फिर से पूछूं कि कौन सा ब्रांच ईस्ट का है और कौन सा वेस्ट का, क्योंकि ईस्ट वेस्ट मिक्स है, तो ईस्ट का ब्रांच और वेस्ट का ब्रांच अलग करना है। तो जैसा कि आपने वीडियो देखा है तो आप बहुत अच्छे से कर लोगे, इसलिए मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ ये सारी सीरीज है एक दो तीन, सारे वीडियोस को आप पहले से देखना शुरू कीजिए तो आपको बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग आएगी। तो आप क्वेश्चन यहाँ पर आ गया कि मैंने ईस्ट और वेस्ट पे ओके किया, लेकिन ईस्ट कौन सा और वेस्ट कौन सा, तो रीजन को आप ड्रैग करके ब्रांच के नीचे यहाँ पर ला दिया आपने, तो देखिए पता चलेगा बड़ौदा वेस्ट में है, कोलकाता ईस्ट में है। लेकिन ये सही तरीका नहीं है, इस तरीके का रिपोर्टिंग आप मत बनाइएगा। आपको क्या करना है, ब्रांच को ड्रैग करके रीजन के नीचे ला देना है। तो पहले रीजन होगा फिर ब्रांच होगा। एक छोटी सी सेटिंग आपने की, देखिए ईस्ट, तो ईस्ट के अंदर आपकी एडमिन में कितनी सैलरी जा रही है और उसके अलावा कितने ब्रांचेस हैं वहां पर उनमें कितनी सैलरी जा रही है, सीसीडी में कितनी जा रही है यहाँ पर। ऐसे ही वेस्ट के अंदर भी आपका department wise west region wise भी आपको टोटल दे रहा है और प्लस उसका डिस्क्रिप्शन ब्रांच वाइज भी मिल रहा है। तो कितनी अच्छी रिपोर्ट्स आप बना पा रहे हो यहाँ पे, एक छोटी छोटी सेटिंग्स कर रहे हो और प्रॉपर तरीके से कलर कॉम्बिनेशन चेंज करना है थोड़ा सा यहाँ पर आप इस तरीके से चेंज कर सकते हो। तो इस टोटली आपके ऊपर है कि आप किस तरीके से इन्हें कलर चेंज कर रहे हो और कैसे रिपोर्ट्स को आप बना रहे हो। तो आपने यहाँ पर ये सारी चीजें कर दी रीजन वाइज और इस तरीके से, और बीच में ब्लैंक्स और ये सारी चीजें भी कर ली। तो आप इतना सा प्रैक्टिस कर लीजिए। मैं वीडियोस को छोटे छोटे पार्ट में इसलिए बना रहा हूँ ताकि आप प्रैक्टिस करते रहिए। तो प्रैक्टिस शीट भी है, वीडियो अच्छा लगा तो आप उसको लाइक कर सकते हैं, जरूरतमंद लोगों को जहां तक जाना चाहिए आप उनको शेयर कर दीजिए, ठीक है, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, इसी को कंटिन्यू करेंगे आगे की चीजों को। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे pivot table के अंदर जो चीज मैंने बताई है इसको अभी कभी प्रैक्टिस कर लीजिए। वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, उन लोगों तक पहुंचाइए जिन लोगों को pivot table के बारे में कुछ सीखना है।